जैसा कि भैया बता रहे हैं, हम लंबे समय से 2011 से लगभग भैया से परिचित हैं। मेरा परिवार उनको अच्छे से जानता है और कई बातें हम लोग शेयर करते रहे हैं। मैं भी विश्वास में इतना ठीक नहीं था, ना मेरा परिवार था। प्रयास करते रहते थे कि हमें कहीं से कोई अच्छी विश्वास की बातें मिले। इसके लिए हम लोग कई बार अलग-अलग स्थानों पर गए ताकि हमको शांति मिले या हम जो चाह रहे हैं वो हमें मिल जाए। एक ऐसा ही समय आया था हमारे जीवन में 2011 में,
हम्म।
जब यहाँ पर एक हमारे पल्ली पुरोहित थे, उन्होंने बोला कि मैं आप लोगों को घुमाने के लिए, आपको घूमना है तो मैं केरल लेके जाता हूँ, केरल। तो उन्होंने इस तरह प्रोग्राम सेट किया कि वहाँ पर पंद्रह दिन आपको रिट्रीट पोटा सेंटर जो है उसमें आपको भाग लेना है, उसके बाद आपको घुमाएंगे। हमने बोला कभी इंडिया में कहीं गए ही नहीं है, राजस्थान में तो ठीक है, आसपास का देखा हुआ है, लेकिन थोड़ा दूर जाता है। तो ये पहला अवसर था जब मुझे बाहर निकलने के लिए परिवार के साथ जाना था। हाँ, मैं 2000, शायद मुझे महीना तो याद नहीं है, लेकिन मेरे परिवार के साथ मैं बच्चों को लेकर मैं वहाँ पहुँचा। और मेरी शुरू से इच्छा थी कि मैं अकेला नहीं जाऊँ, किसी और को भी लेके जाऊँ। जब मैं जा रहा हूँ, मेरी जो अंदर की जो फीलिंग थी कि मैं प्रभु को कहीं ढूंढूं, वहाँ जाऊँगा तो पंद्रह दिन मुझे प्रभु से उनसे बातें करने और सीखने को कुछ मिलेगा। तो मैं वहाँ गया और मेरे जितने भी यहाँ के मिशन के अन्य लोग थे उनको भी मैंने तैयार किया कि आप भी चलो। तो 40 जनों के टिकट मैंने खुद ने बुक कराए। ट्रेन से हम रिट्रीट पोटा सेंटर पहुँचे। उस समय एक फादर सीजो हुआ करते थे, उन्होंने सारी व्यवस्था करी। हम लोग वहाँ पर चंगाई साधना में भाग ले रहे थे कि भाई अशोक जी वहाँ मुझे पहली बार स्टेज पर दिखे। इनका एक गाना बहुत प्यारा लगा मुझे। वो गाना था गीत गा उस प्रभु के, और जिस तरीके से वो बजा रहे थे मुझे लगा कि मैं इनसे मिलूं। और जब मेरी इच्छा हुई तो मैं उनको ढूंढते हुए उनके रूम तक जहाँ ये ठहरे हुए तो मैं उधर जाना चाह रहा था और मुझे उनसे कुछ सीखना था। मेरे पास एक कीबोर्ड था, मुझे आता नहीं था, लेकिन जब उनको बजाते मैंने बोला चीज़ तो सेम है, बज क्यों नहीं रही मुझसे। तो मैंने इनसे कुछ सीखने के इरादे से इनसे संपर्क किया और भैया ने बोला ठीक है, मैं आपको एक कार्ड रीडर देता हूँ, आप ले जाओ और इसमें कुछ है आप लोड करके कर लेना। मैंने बोला ये आदमी मुझे जानता नहीं है लेकिन इतना दयालु है कि उसने मुझे कार्ड रीडर दे दिया। जबकि पहले मैंने सुना था कि जो रिदम्स वगैरह कहीं से हम उसमें लेते हैं तो उसका पैसा लगता है, लेकिन भैया ने मुझे फ्री दिया। मैंने बोला ठीक है, प्रभु को धन्यवाद। हम घूमे फिरे आ गए और तब से थोड़ा थोड़ा करके मैं उसमें प्रार्थना में बढ़ने लगा। लेकिन उससे पहले की एक ख़ास बात थी, एक ख़ास बात ये थी कि मेरे अभी मेरे पास मेरी चार बेटियां हैं और दो बेटियां बड़ी हैं, दोनों बीएड कर रही हैं, लेकिन उनके बाद एक लड़का था मुझे प्रभु ने दिया था। रिट्रीट पोटा सेंटर जाने से पहले की बात बता रहा हूँ मैं। तो वो बच्चा प्रभु ने दिया था, लेकिन आ, कम समय में दुनिया में आ गया। जब उसकी जो ग्रोथ थी वो नहीं थी, दिखी नहीं, वो सात महीने का समथिंग था, तो मैं उसको लेकर डॉक्टर के पास एडमिट कराया दाहोद के अंदर, संतोख हॉस्पिटल है ऐसा कुछ है नाम मैं भूल रहा हूँ, लेकिन मैं दाहोद के अंदर मैंने उस बच्चे को एडमिट कराया। तो वहाँ पर चार दिन पाँच दिन बीते होंगे और फिर बच्चा थोड़ा उसकी कंडीशन ख़राब होने लगी। उस समय मेरे मम्मी और मेरी वाइफ ही मेरे साथ थे। उनको मैंने एक रूम जो है वो दे दिया था कि आप ऊपर ठहरो, बच्चा जो इंक्यूबेटर में रखा हुआ है नीचे वहाँ मैं बैठता हूँ। वो बार बार पेशाब वगैरह उसका नैपकिन वगैरह चेंज करवाने के लिए मैं रात को उसके पास था। डॉक्टर ने मुझे बोला था कि आप इसके पास ही बैठना, ध्यान रखना, गीला हो जाए तो उसको पलटी करवा देना, उसके कपड़े बदल देना। तो मैंने बोला ठीक है डॉक्टर साहब। रात की ढाई बजी होगी और अचानक से मैं उसके पास बैठा था, मैंने देखा बच्चे के मुंह में से एकदम से कुछ गंदा पानी पी जाते से बोलते हैं ना बच्चे डिलीवरी के टाइम पर, तो वो पानी एकदम से बच्चे ने निकाला और मैं गया, जाकर उस पानी को साफ किया, सब कुछ किया, लेकिन मैंने पाया कि बच्चा मर गया। बच्चा मर गया, लेकिन रात की ढाई बज रही थी। मैंने सोचा कि अब मैं रात को मेरे मम्मी और मेरे मिसेस को जगाऊंगा तो ये रोना धोना शुरू कर देंगे और पूरा अस्पताल सर पर उठा लेंगे।
तो मैंने उनको जगाया नहीं, लेकिन मैंने वार्ड बॉय जो था उसको बोला, भैया आप ऐसा करो, डॉक्टर साहब से अभी हमको घर जाने की व्यवस्था करवा दो और जाकर उनको जगाओ। डॉक्टर साहब ऊपर ही रहते थे उसी हॉस्पिटल में। वो वार्ड बॉय गया, जब ऊपर गया डॉक्टर को लेकर आया, डॉक्टर ने चेक किया, बोले बच्चा ख़त्म हो गया है। मैंने थोड़े आंसू निकले, मैंने कुछ नहीं बोला। मैं डॉक्टर साहब से बोला, बड़ी मुश्किल से मुझे लंबी मिन्नतों के बाद, दो बेटियों के बाद एक बेटा दिया था प्रभु ने, मेरे मन के अंदर था। डॉक्टर साहब को बोल दिया मैं को, आप जाइए और अंदर जाकर जो भी आपका दो तीन दिन का चार्ज बन रहा है आप उसका बिल मुझे दे दीजिए, मैं पे कर दूंगा और सुबह मुझे जल्दी निकलना है। डॉक्टर साहब अंदर चले गए चैम्बर में, पूरा जांच किया, सब कुछ कर दिया। उसको थैली के अंदर एक छोटा सा कपड़ा दिया और पैक कर दिया बच्चे को, लेकिन उसका पाँव दिख रहा था बाहर। जब बच्चे का पाँव दिख रहा था, ये तब तक मैंने उनको ऊपर से उसकी माँ और मेरी मम्मी को मैंने बोला नहीं था कि ऐसा हो चुका है। मैंने डॉक्टर अपना काम कर रहा था, बाहर खड़े रह के, जहाँ बच्चा जिस वार्ड में रखा हुआ था, बाहर दरवाजे पे, वो कांच का गेट था, तो मैं उसको देखते हुए प्रेयर करने लगा, प्रभु से कहने लगा, हे प्रभु, मैं आज इस गेट पर से हटूंगा नहीं, मैं इस बच्चे को जिंदा ले जाऊंगा मेरे घर पर, और यदि तू चाहता है कि मैं इसे जिंदा ले जाऊं, जिंदा ही कर, अभी कर, मैं हटूंगा नहीं। और मैंने इस तरह वहाँ, आंसू गिराते हुए प्रभु से प्रार्थना करी। मैंने इतना प्रभु से कहा कि एक बार मुझे जिंदा ले जाने दे, फिर तेरी इच्छा जो भी हो, मुझे घर के आंगन में कम से कम मुझे उसे जिंदा ले जाने दे। प्रभु ने वैसा ही किया, डॉक्टर अपना काम कर रहा है और प्रभु ने उसको जिंदा कर दिया, उसने पांव हिलाया। मैं प्रभु का धन्यवाद करता हूँ। उस दिन मैंने मेरी लाइफ के अंदर पहला चमत्कार देखा था कि प्रभु क्या कर सकता है।
भैया, बच्चे को मरने के कितनी देर बाद ये हुआ?
ये शायद एक घंटा डेढ़ घंटा हो गया होगा सब कुछ देखते, डॉक्टर उठ कर आया जब तक, तो काफ़ी समय हो गया था।
ओके।
फिर जब मैंने जिंदा पाया, मैं डॉक्टर को तुरंत मैंने, डॉक्टर साहब बच्चा जिंदा है। तो डॉक्टर साहब कहे कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता, मैंने पूरा चेक कर लिया। फिर भी वो आए और उन्होंने आ, देखा तो पाया कि वो जिंदा है। तो उसके बाद हम लोग वहाँ पर तीन चार दिन और भर्ती रहे। जब भर्ती रहे तो डॉक्टर साहब ने बोला कि अभी तो ठीक है, हमको भी विश्वास हो गया कि अब ठीक है, लेकिन मैंने ज़िद पकड़ ली कि नहीं मैं इसको लेकर जाऊंगा, अब मुझे ले जाना है, यहाँ रह, रहेगा तो बच्चे को, छोटा बच्चा है और दवाइयाँ चलेगी तो पता नहीं और ज़्यादा परेशान होगा ये, मैं इसको कहीं अपने घर पे ले जाऊंगा और बिस्तर वगैरह में उसे रख कर उसे बड़ा कर लेंगे। मेरे पापा, मेरे पापा ने भी बोला तू ले आ घर पे। बहुतों के ऐसा हमने देखा है कि जो सात महीने के बच्चे होते हैं वो बच्चे उनको बिस्तर में ऐसे गर्माहट में रखने से वो धीरे धीरे बड़े कर जा, बड़े हो जाते हैं।
तो मैं पापा की भी बात मानी और मैं लेके घर आ गया। घर आया, एक दिन रुका, दूसरे दिन फिर बच्चे को कुछ गड़बड़ लगा मुझे, तो मैं दिखाने के लिए दाहोद में गया वापस, लेकिन उस हॉस्पिटल में नहीं, दूसरे हॉस्पिटल में गया। और दूसरे हॉस्पिटल डॉक्टर को दिखाया, डॉक्टर साहब बोले ठीक है, यहाँ पर भी आप मत रखो, इसको बड़ौदा ले जाओ। बड़ौदा लेकर गए हम लोग। उस दिन 1 जुलाई था, 2-4 दिन रहने के बाद 1 जु-, जुलाई पड़ा। मैंने मैडम को बोला आप रुकिए, मैं घर जाकर आता हूँ, क्योंकि मैं सर्विस में था तो मैं 1 जुलाई को स्कूल पहुँचना ज़रूरी था। तो मैं स्कूल के लिए निकल आया और पीछे से मेरा बच्चा ऑफ हो गया। लेकिन उस बच्चे ने जाते जाते मुझे वो विश्वास दिया, वो विश्वास दिया। आज मैं उस विश्वास की बदौलत ही मैं किसी से भी लड़ने के लिए तैयार हूँ। प्रभु को धन्यवाद।